ना तो कोई भारतिय सीमा में घुसा है और नहीं कोई भारतिय पोस्ट किसी के कबजे में है। पूरी गलवान घाटी पर अपना दावा जताया और इतना ही नहीं हाल में पूर्वी लद्दाक सीमा पर हुए विवाद के लिए भी पूरी तरह से भारत को ही दोशी ठहरा दिया है। शुक्रवार को अपने बयान में स्पश्च कर दिया है कि सेना को फैसले लेने की पूरी छूट दे दी गई है। शुक्रवार को ही वायू सेना प्रमुक एर चीफ मार्शल आरकेस भदोर्या ने भी लेह का दोरा कर तैयारियों का जायजा लिया। चीनी प्रवक्ता ने जूटे दावे करते हुए कहा कि गलवान घाटी वास्तिविक नियंतरन रेखा के चीनी साइड में स्थित है। कई भर्षों से यहाँ पर चीन की सिना पेक्ट्रोलिंग करती आ रही है। अप्रेल से भारतिये बॉर्डर सैन्यबलों ने वहां मनमाने तरीके से सडक, पुल और दूसरी सुविधाओं का निर्मान शुरू किया। चीन ने कई मौकों पर इसका विरोध किया। लेकिन भारत ने इस पर ध्यान नहीं देते हुए लेसी के आगे तक निर्मान काम कर चीन को भरकाने की कोशिश की। चीन के बीच सैन्यबलोमेटिक स्तर की बार्ची भी शुरू हुई। भारतिय सैन्यबलों ने आश्चरे जनक तोर पर 15 जून को कमांडर स्तर पर हुई बार्चीत में बनी सहमती का उलंगहन किया। और एक बार फेर लेसी को पार किया। जब गलवान घाटी में हालात सामाने हो रहे थे तब भारत के तरफ से जान बूचकर उकसाने के लिए ऐसा किया गया। भारतिय सेना ने चीन के सैन्या धिकारियों बसैनिकों पर हिंसात्मक प्रहार किया जिस उसे जड़ब कुई और जाने गई। चीनी प्रबक्ता के दावों के विपरीद सचाई ये है कि चीनी सेना पिछले करीब डेड़ महीने से लगातार पूर्वी लदाक में बॉर्डर प्रोतुकॉल का उलंगन कर रही है। झाल झाल